सीरियल नागिन 3 में दर्शकों को जहां एक ओर माहिर और बेला का रोमान्स पसंद आ रहा था तो वहीं अब सीरियल की कहानी में शान के आने से एक नया ही ट्विस्ट आ गया है शान है कि बेला के पीछे हाथ धो कर पड़ गया है वो किसी भी कीमत पर बेला को हासिल करना चाहता है हाल पिलहाल के एपिसोड में आपने देखा ही होगा कि किस तरह से उसने बेला को अपने वश में कर लिया है बीन की एक खास धुन पर वो बेला को नचाता हुआ नजर आया वही माहिर और विशाखा भी बेला को ढूंडते हुए पहुँचाते हैं उस गुफा तक जिसमें शान ने बेला के साथ साथ घर की अन्य महिलाओं को भी रखा है सुमित्रा हो, पोलो हो, अनू हो या फिर कुहू हर कोई शान के इशारे पर नाचता हुआ नजर आ रहा है वही जब माहिर का बेला से सामना होता है तो बेला माहिर को पहचानने से साफ इंकार कर देती है वो उसे पराया मर्द कहती है जिसके बाद विशाखा उसे समझाती है कि शान ने उसको अपने वश में कर लिया है बेला को कुछ भी याद नहीं आता और वो शान की चाल में फस्ती चली जाती है वहीं आप आज के एपिसोड में देखेंगे कि शाहनवाज माहर पर हमला करेगा और बेला चुपचाप ये सब देखती रहेगी वो माहर को बचाने की बजाए माहर पर चिलाती हुई नज़र आएगी माहर उसे याद दिलाएगा कि उन दोनों की शादी हो चुकी है लेकिन बेला उसकी एक बात नहीं सुनेगी कि वो उसको जवाब देते हुए कहेगी कि हाँ उसे याद आ गया है कि उन दोनों की शादी हुई थी लेकिन अब वो उससे तलाक लेना चाहती है सुमित्रा बेला के हाथ में तलाक के कागजाद पकड़ा देगी और बेला उन तलाक के पेपर्स पर साइन करके उन्हें माहिर के मूँ पर फैंक देगी इसी बीच शान और माहिर के बीश लड़ाई होती हुई भी नजर आएगी शान माहिर की गर्दन पर खंजर रख देगा अब विशाखा और माहिर किस तरह से बेला को शान के चंगुल से छुड़ाएंगे इसका पता सीरियल के आने वाले एपिसोड से ही चलबाएगा टेलेविजन जगत से जुड़ी ताजातरीन खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि आप तक पहुशता रहे हमारा हर लेटेस्ट अपडेट